नमस्कार, तनु बैच किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम चॉकलेट कुकीज़ बनाने की रेसिपी शेयर कर रहे हैं, जिसमें हमने ना तो माइक्रोवेव का इस्तेमाल किया है, ना ही ओवन का इस्तेमाल किया है। इसको हम बनाएँगे गैस पर कढ़ाई में। इसके लिए हमने लिया एक बड़ा बर्तन, जिसमें हमने दो कप लिया है मैदा। एक कप बना लेंगे नाप के लिए इस तरह से। उसे हमने दो कप नाप कर लिया है। अब इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच नमक डाल दिया है, तीन से चार ड्रॉप वनीला एसेंस डाल दी है, चार से छः चम्मच हमने इसमें घी डाला है। घी की जगह आप बटर इस्तेमाल कर सकते हैं। बटर और घी को हमने रूम टेम्परेचर पर लिया है, इसको मैट करके लेना है। इन सभी इंग्रेडिएंट को एक चम्मच की सहायता से या हाथ से इस तरह से मिला लेना है। जब ये सब अच्छे से मिक्स हो जाएँगे तब ये थोड़ा दूध डालकर इसको एक चिकना आटा तैयार करना है। हाथ से इस तरह से मसलते हुए हमने एक चिकना डो तैयार करना है, जिससे हम कुकीज़ बनाएँगे। ये हमने मार्बल कुकीज़ बनाए हैं। इस तरह से हाथ में लेकर लड्डू बनाकर देखना है, अच्छे से बन रहा है, यानी ये हमारा मिक्सचर बिल्कुल बिल्कुल परफेक्ट है। इस तरह से आटा इकट्ठा करते हुए एक चिकना डो तैयार करेंगे। अभी और ड्राई है, इसमें एक चम्मच दूध और मिक्स कर लिया है। अब ये आटा अच्छे से बाइंड हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप पिसी हुई चीनी। जिस कप से हमने मैदा लिया था उसी से हमने चीनी लिया है नाप कर, और चीनी को मिक्स करके इस तरह से मिलाकर हाथ पर चिकना कर लेंगे आटे को। देखिए कितना बढ़िया सॉफ्ट डो बना है। अब इसको कुछ देर के लिए रख देंगे। पाँच मिनट रखने के बाद इसके दो पार्ट्स करेंगे। इसको भी अच्छे से मसल कर चिकना बना लेंगे। दो पार्ट्स इसलिए किए हैं क्योंकि हम ये बना रहे हैं मार्बल कुकीज़। एक पार्ट में हम डालेंगे एक चम्मच कोको पाउडर। इसको मैंने ड्राई मिक्स किया है। कोको पाउडर को आप एक चम्मच दूध या पानी के साथ मिक्स करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इस तरह से मसलते हुए कोको पाउडर को अच्छे से आटे में मिला लेना है। जब पूरा कोको पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाएगा, एक चॉकलेट कलर का डो तैयार हो जाएगा। ये देखिए डो तैयार है। अब इसके हम कुकीज़ बनाने की तैयारी शुरू करेंगे। ये हमारे पास दो तरह के आटे बनकर तैयार हैं, एक ये चॉकलेट टेस्ट का, एक प्लेन टेस्ट का। अब इनको हम हाथ में लेकर रोल करेंगे। एक, एक फ्लैट सरफेस पर इनको इस तरह से रोल करना है।
बढ़ाते जाएँगे हाथ से इस तरह से घुमाते हुए। इस तरह का तैयार हो जाएगा। एक चाकू की सहायता से इसके छोटे-छोटे पीसेस काट लेंगे। इस तरह से हमारे पास 20 से 25 छोटे पीस तैयार हो जाएँगे। इनको लेकर गोल करके एक प्लेट में रखते जाएँगे। वाइट कलर के 20 से 25 बॉल्स हमारे पास तैयार हैं। इसी तरह से जो चॉकलेट आटा तैयार किया था कोको मिक्स करके, उसको भी इसी तरह से रोल करके फ्लैट सरफेस पर चिकना बना लेंगे और उतने ही साइज़ के छोटे-छोटे पीस काट कर बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। 20-25 बॉल्स इस आटे में से भी तैयार हो जाएँगी। इस तरह से ये देखिए रोल कर लिया है, लंबा करके इसको बराबर साइज़ का हमने काटना है। जैसे वाइट को किया था उसी तरह से इसको चाकू से काट कर बराबर साइज़ के पीसेस बना लेने हैं और एक प्लेट में रखकर इनको गोल कर लेना है। ये हमारे पास चॉकलेट पीसेस भी तैयार हैं। इनको अब रोल कर लेंगे, छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर रख लेंगे, चिकने बॉल्स बनाकर एक प्लेट में इकट्ठे कर लेंगे। ये अब कुकीज़ बनाने के काम आएँगे। ये हम दो तरह के बॉल्स मिक्स करके कुकीज़ बनाएँगे। ये बहुत ही अच्छे दिखते हैं, खाने में तो बहुत टेस्टी हैं और बनाना भी बहुत आसान है। इसमें हमने किसी सांचे का इस्तेमाल नहीं किया है, किसी कुकी कटर का इस्तेमाल नहीं किया है, केवल हाथ से इसको बनाया है और बहुत आसानी से बन जाते हैं। कोई भी सांचे की ज़रूरत नहीं है, ना माइक्रोवेव की ना ओवन की। इसको हम सीधे गैस पर बनाएंगे कढ़ाई में और ये सच मानिए इतने टेस्टी बनते हैं कि इसको आप बार-बार बनाना चाहेंगे। इतनी आसान रेसिपी कुकीज़ बनाने की शायद ही कभी इस्तेमाल की हो। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके अपने सजेशन मुझे ज़रूर दीजिए। अगर मेरी किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, जिससे कि नई रेसिपीज़ आपके पास तक आसानी से पहुंच सकें। Please subscribe. इस तरह से हमने ब्लैक और वाइट बॉल्स को चिपका कर हथेली पर चपटा करके इस तरह से कुकीज़ का शेप दे दिया है। यहाँ मैंने गोल शेप दिया है, आपको और किसी शेप में बनाने हैं तो हाथ से इसको शेप दे सकते हैं। इस तरह से हमने कई सारी बॉल्स को मिक्स करके तरह-तरह के पैटर्न्स में चॉकलेट कुकीज़ तैयार कर लिए हैं। देखने में बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं, बनने के बाद और भी अच्छे दिखेंगे। इस तरह से कई सारे पैटर्न हमारे कुकीज़ के बनकर तैयार हो गए हैं।
इस तरह हमने ब्लैक और वाइट बॉल्स को मिक्स करके कई पैटर्न में कुकीज़ तैयार कर लिए हैं। ये देखिए सभी कुकीज़ बनकर तैयार हो गए हैं। मार्बल कुकीज़ कितने सुंदर दिख रहे हैं। अब इनको हम बेक करने की तैयारी करेंगे। देखिए थिकनेस इतनी होनी चाहिए। अब एक कढ़ाई गैस पर गरम करने रखेंगे। उसमें सादा नमक एक किलो करीब लिया है, कढ़ाई में डाल देंगे। फ्लेम ऑन करके स्लो फ्लेम पर इसको गर्म होने देंगे। जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तब इसमें एक स्टील की प्लेट लगा देंगे। इस प्लेट में हम कुकीज़ बनाएंगे। सभी कुकीज़ को इस तरह से अरेंज कर देंगे। इस तरह से प्लेट में सभी कुकीज़ हमने लगा दिए हैं। स्लो फ्लेम करके इसको ढककर बनाना है। 15 से 20 मिनट तक इसको बेक करना है। बीच में ढक्कन उठाकर चेक करेंगे, कुकीज़ राइज हो गए हैं, फूल गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। एक उठाकर देखेंगे, थोड़ा दो मिनट के लिए और ढक देंगे उसको। बहुत अच्छे से कुकीज़ बन गए हैं। अब इसको फ्लेम ऑफ करके इनको इसी में रहने देंगे और 10 मिनट बाद इनको खोलकर प्लेट में निकालेंगे। देखिए कितने बढ़िया कुकीज़ बने हैं, क्रिस्पी, बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं मार्बल कुकीज़। तो क्या देख रहे हैं, चलिए किचन की तरफ कुकीज़ बनाने की तैयारी शुरू करिए। बच्चों को बहुत पसंद आएंगे। और अगर अच्छे लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके सजेशन ज़रूर दीजिए। Thanks for watching Tanu veg kitchen. एक और नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए।